हम इंसान भी बड़े विचित्र हैं। जब हमारे पास कुछ नहीं होता तब भगवान से विनती कर करके अपने आप को बहुत छोटा बना देते हैं और जब सब कुछ मिल जाता है तब उस परम शक्ति, उस भगवान को ही भूल जाते हैं। जो पाया है, जो उन्नति की है, प्रगति की है, उसके लिए खुद की पीठ थपथपाते नहीं थकते। सोचिएगा जरूर इस बारे में, शायद आपने भी ऐसा कुछ किया हो। ईश्वर आपकी और मेरी प्रार्थनाओं का मोहताज नहीं है, बस सच्चे मन से पूर्ण आस्था से उन्हें याद करेंगे तो बड़े से बड़ा संकट भी टल सकता है। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और शुक्र के कन्या राशि में प्रवेश के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है और यह एपिसोड सिर्फ शुक्र ग्रह के गोचर फल के बारे में ही है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार शुक्र ग्रह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये आपको भौतिक सुख सुविधाएं प्रदान करता है। शुक्र दैत्यों के गुरु हैं। शुक्र भौतिकता का रूप है, धन संपत्ति और भवन मकान की भव्यता को प्रदर्शित करता है। सजावट दिखाना इनका काम है और जिसे भी अपने आप को बल देता है उस पर आजीवन लक्ष्मी बरसती है। और साथ ही पुरुष है तो अच्छी स्त्री, अच्छा जीवन साथी उसे मिल सकता है और यदि स्त्री है जातक तो फिर उसे जो सजावटी सामान होता है, लग्जरी सामान होता है, वो मिल सकता है। आपकी कुंडली में शुक्र के शुभ प्रभाव से सांसारिक सुख और ऐश्वर्य प्राप्त होता है। शुक्र के प्रभाव वाले लोग विशेष रूप से painting, dance, cinema, theatre, art, designing, इन सब सेक्टर से संबंधित होते हैं। वहीं इसके अशुभ फल से मनुष्य में संस्कारहीनता, यौन जनित रोग तथा परिवार में बिखराव की स्थिति निर्मित होती है। जन्म कुंडली में विशेष रूप से शुक्र की स्थिति आपके वैवाहिक जीवन की दशा भी तय करती है। आपका वैवाहिक जीवन कैसा बीतेगा यह शुक्र का जो स्थिति है आपकी जन्म कुंडली में उस पर डिपेंड करता है। आइए अब बात करते हैं शुक्र के साथ में युति करने वाले ग्रहों के प्रभाव की या शुक्र पर किन ग्रहों की दृष्टि रहेगी उन पर बात करते हैं, क्योंकि कुंडली में बनने वाले हर योग का प्रभाव हमारे जीवन पर जरूर पड़ता है। ग्रहों की चाल अच्छा करने के लिए या बुरा करने के लिए प्रेरित भी करती है। शुक्र के कन्या राशि में प्रवेश से राहु के साथ में दृष्टि संबंध बन जाएगा तथा 26 august से बुध के साथ में युति हो जाएगी। इन ग्रह युति या दृष्टि संबंध का क्या परिणाम मिलेगा पहले तो यही जान लीजिए। जब शुक्र राहु के प्रभाव में या राहु की दृष्टि में होता है तो हानि करता है। राहु की दृष्टि में शुक्र प्रेम का पुजारी बन जाता है, उसकी कामेच्छा बढ़ जाती है, अनैतिक समाज विरोधी गतिविधियों की ओर अट्रैक्ट होता है और उसमें फंस सकता है। तो ऐसी स्थिति में अपने आप को बचाने का भरसक प्रयत्न करें। शुक्र और बुध की युति हो जाएगी 26 august से, तो शुभ ग्रह बुध और शुक्र की युति से बनने वाला योग लक्ष्मी नारायण योग कहलाता है।
बुध बुद्धि, विवेक और हास्य का कारक होता है, तो शुक्र सौंदर्य, भोग विलास, सुख सुविधाओं का कारक है। महालक्ष्मी योग में बुध को विष्णु तो शुक्र को लक्ष्मी की श्रेणी दी गई है। इन दोनों ग्रहों का आपसी संबंध शुभ फल प्रदान करता है और यह योग सुख सौभाग्य को बढ़ाने वाला योग है। यह योग आपकी राशि कुंडली में, जन्म कुंडली में जिस भाव में बनेगा, जिस भाव पर दृष्टि डालेगा, उन भाव संबंधित विशेष तरह के शुभ फल आपको स्थिति के अनुसार मिलेंगे। इस योग के फल शुक्र या बुध की महादशा अंतर्दशा में विशेष रूप से मिलते हैं और कई बार बुध के साथ में मिलकर के शुक्र अपनी ही कानूनी कार्रवाई करने का मालिक भी बन जाता है। अब यही प्रेम, सौंदर्य, कला और भौतिक सुखों का कारक ग्रह शुक्र 11 अगस्त 2021 की दोपहर में उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के द्वितीय चरण में प्रवेश करते ही कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे और 5 सितंबर 2021 की रात तक कन्या राशि में गतिशील रहेंगे। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के स्वामी सूर्य है। जल तत्व के स्वामी शुक्र को कन्या राशि में पृथ्वी तत्व से संबंध जुड़ेगा। आइए जानते हैं कि शुक्र के कन्या राशि में गोचर का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। आरंभ करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि से रोग भाव में सिक्स्थ हाउस में शुक्र का प्रवेश होगा। इससे आपके विरोधियों की संख्या में वृद्धि हो जाएगी और उनसे समझौता करने पर विवश होना पड़ेगा। साझेदारों से, साथ में काम करने वाले लोगों से व्यापार संबंधी विवाद या गलतफहमी हो सकती है। यात्रा में दुर्घटना या फिर यात्रा में हानि हो सकती है। शारीरिक कष्ट मिल सकता है और ऐसे समय में जीवन साथी भी मुंह फेर लेता है। आपको शुक्र ग्रह की शांति के उपाय करने की आवश्यकता ज़्यादा है और वो उपाय कौन से होंगे इस एपिसोड के एंड में मैं विस्तार से बताने वाला हूँ। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में गोचरवश शुक्र का प्रवेश होगा। इससे संतान से प्रेम बढ़ेगा, धन की, यश की प्राप्ति होगी और आपकी लाइफस्टाइल बहुत अच्छी हो जाएगी। शानदार ढंग से खाना पीना होगा, आपका स्टेटस इंप्रूव होने लगेगा। शत्रुओं पर या कॉम्पिटिटर पर, विरोधियों पर आप अच्छी पकड़ बनाएंगे या उन पर आप विजय प्राप्त करेंगे। एंटरटेनमेंट में आपका इंटरेस्ट अधिक होने लगेगा। जिन लोगों को संतान नहीं है या जो संतान के बारे में प्लान कर रहे थे उनके संतान का जन्म का अवसर आ सकता है या वो सूचना आपको मिल सकती है। और यदि आपको गहरी फ्रेंडशिप में तो पार्टनर के साथ में पक्के रूप से आपकी फ्रेंडशिप बन सकती है। स्टूडेंट जो इस समय कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने वाले हैं, एंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं, उनके लिए बहुत शानदार सफलता प्राप्त होने वाली है। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से सुख भाव में शुक्र का गोचरवश प्रवेश होगा। इससे ज़्यादातर आपकी कामनाएं अच्छी होने वाली, पूर्ण होने वाली है और जिन लोगों को फाइनेंशियली हेल्प चाहिए उनको वो हेल्प मिलने वाली है। एंटरटेनमेंट के साधन, सुख सुविधाओं के साधन आपको मिलेंगे, वाहन आपको मिलेगा। जिन लोगों के पास वाहन नहीं है, बहुत समय से ख़राब है, गैरेज में रखा हुआ है, उन लोगों को वो वाहन वापस ठीक होकर मिल सकता है। या जो लोग अपने वाहन को अपग्रेड करना चाहते हैं, उनको वो अपग्रेड से सुख मिल सकता है। संबंधियों से सहायता प्राप्त होगी, जनता से संपर्क या जनता से प्रेम बढ़ेगा। और यदि आप ऐसे क्षेत्र में जहां जनता से स्नेह या जनता का सहयोग ज़्यादा जरूरी है, जैसे राजनीतिक स्थिति, तो आपके लिए और ज़्यादा बेटर स्थिति होने वाली है। आप तन और मन दोनों में ताकत की अनुभूति करेंगे या उसमें आपको स्ट्रेंथ हासिल होगी। आइए अब बात करें कर्क राशि की। तो आपकी राशि से पराक्रम भाव में थर्ड हाउस में शुक्र का गोचरवश प्रवेश होगा। इससे आपके सर्कल में फ्रेंड्स की संख्या में वृद्धि होगी और वहीं शत्रुओं की हार होगी, शत्रु पराजित हो जाएंगे या फिर भाग खड़े होंगे। धन की प्राप्ति होगी और आपका साहस और कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। हेल्पर्स या नौकर चाकर का सहयोग आपको मिलने लगेगा, मान सम्मान में वृद्धि होने लगेगी और ऐसे ही समय में भाग्य का भरपूर सहयोग मिलता है। सरकारी सहयोग प्राप्त होता है, भाई बहनों का सुख बढ़ जाता है और धर्म में आस्था या अध्यात्म में इंटरेस्ट बढ़ जाता है। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से सेकंड भाव में शुक्र का गोचरवश प्रवेश होगा और इससे बार बार आपको फाइनेंशियल गेन होता रहेगा। हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी, दाम्पत्य सुख भरपूर मिलेगा, शरीर के सौंदर्य में, पर्सनैलिटी में, स्मार्टनेस में निखार आएगा। संतान प्राप्ति का है, संतान के बारे में प्लान करने का सही समय है। जिन लोगों के घर में कोई फंक्शन है या आने वाले समय में कोई फंक्शन होने वाला है, वो शानदार शॉपिंग करेंगे। गवर्नमेंट की ओर से भी आपको कोई ना कोई सपोर्ट मिल सकता है या गवर्नमेंट की योजनाओं से आप फ़ायदा उठा सकते हैं। स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा समय है, आपकी इंप्रूवमेंट होने वाली है। और जो लोग शौकीन हैं गाने बजाने के या संगीत के क्षेत्र में कोई इंटरेस्ट रखते हैं, उनके लिए एप्रिसिएशन मिलने वाला है या उनको गहरी नॉलेज मिलेगी। इस समय अपने विरोधियों से आपको शांति मिलने वाली है, ज़्यादा आपको सर खपाई उस तरफ नहीं करनी पड़ेगी। आइए अब बात करें Kanya राशि की। आपकी राशि में ही शुक्र का गोचरवश प्रवेश होगा, इससे सुख मिलेगा और फाइनेंशियली सपोर्ट भी मिलेगा, या फाइनेंशियल स्थिति अच्छी होगी। धन की प्राप्ति और शत्रु शांत होंगे, लेकिन स्वयं कुछ नेगेटिविटी या दुराचार करने की ओर आकर्षित होंगे या आप में कुछ गलत आदतें पनप सकती है, गलत दिशा में जाने लग सकते हैं, गलत संगति हो सकती है। इससे अपने आप को बचाने की जरूरत है। इस समय काल में, इस गोचर में विवाह फिक्स हो सकता है और या फिर संतान के जन्म का अवसर आ सकता है। शिक्षा क्षेत्र में सफलताएं प्राप्त होगी। सभी प्रकार के एंटरटेनमेंट के साधन या सुख सुविधाएं प्राप्त होगी। जो लोग व्यापारी हैं उनके लिए बहुत सुखद समय है। लिक्विड में या आपके बैंक बैलेंस में या आपकी कैश की स्ट्रेंथ उसमें वृद्धि होगी और सुगंधित द्रव्यों या फैंसी गुड्स का जो काम करते हैं उनकी इनकम ज़्यादा बढ़ेगी या आपका प्रॉफिट का रेशियो बढ़ जाएगा। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में शुक्र का गोचरवश प्रवेश होगा। इससे आपके नए नए फ्रेंड्स बनेंगे, एक्सपेंसेस भी बहुत होगा, इनकम भी बहुत होगी।
और सुख सुविधाओं के साधन या एंटरटेनमेंट के साधन भरपूर मिलेंगे। जो लोग इत्र के, परफ्यूम के शौकीन हैं उनके लिए बहुत सुखद समय है। हालांकि धन संपत्ति तो हर हालत में या बैंक बैलेंस, आपकी कैपिटल हर हालत में बढ़ेगी, लेकिन मान सम्मान में कमी भी आपको देखनी पड़ सकती है, क्योंकि शुक्र टेंथ हाउस में कहीं न कहीं नेगेटिव साइड में अट्रैक्ट करता है, जिससे लोग अच्छा नहीं मानते। इसलिए सोसाइटी में जहाँ पर भी जाएं बहुत संभल करके व्यवहार करें, हंसी मजाक में भी किसी का अपमान नहीं करें, अपने स्टेटस का, रेपुटेशन का ख्याल करें या उसे मेंटेन रखें। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से लाभ भाव में या इलेवेंथ हाउस में शुक्र का गोचरवश प्रवेश होगा। इससे लाभ में वृद्धि होगी और यश बढ़ेगा। बहुत से तरीकों से गेन हो सकता है, मान सम्मान में वृद्धि प्राप्त होगी, हर कार्य में सरलता से या इजीली सक्सेस मिलेगी। हाई सोसाइटी में आपकी एंट्री होगी, हाई सोसाइटी में आपको वेलकम होगा, आपका वेलकम होगा। और ऐसे समय में अच्छे खाने पीने की कोई कमी नहीं रहेगी। जहां आप चाहते हैं, जैसी सिचुएशन चाहते हैं, वो स्टाइल आप अपनाएंगे। दाम्पत्य सुखों में वृद्धि होगी और यदि आप कोई गहरी फ्रेंडशिप में है तो उस गहरी मित्रता के चलते आप बहुत ज़्यादा खुशी अनुभव करेंगे और इस समय काल में फ्रेंड्स का भी आपको भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में प्रोफेशन भाव में शुक्र का गोचरवश प्रवेश होगा और ये गोचर शुभ नहीं माना जाता है। शरीर में पीड़ा या मेंटली स्ट्रेस बढ़ जाएगा, फाइनेंशियली लॉस हो सकता है। जॉब में या बिजनेस में कोई न कोई ऑब्स्टिकल्स ऐसा आएगा जो कि बहुत ज़्यादा मेंटली हैरेस करेगा, परेशान करेगा। आपके एनिमीज, आपके कॉम्पिटिटर्स आपको बहुत हैरेस करेंगे। जॉब में ऑब्स्टिकल्स आने लगेगी या जॉब में असफलता मिल सकती है या कोई न कोई प्रॉब्लम बहुत बड़ी खड़ी हो सकती है। समाज से, परिवार से विरोध खड़ा हो जाता है और स्पेशली महिलाओं से, स्त्री वर्ग से, चाहे वो घर की स्त्रियां हो या ऑफिस की हो, उनसे दुख या अपमान की प्राप्ति हो सकती है। सरकारी परेशानियां भी इस समय बहुत आयत में आने लगती है। ऐसी स्थिति में शुक्र के उपाय आपको करने की ज़्यादा आवश्यकता है और वो उपाय कौन से होंगे इस एपिसोड के एंड में बतलाऊंगा विस्तार से। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से भाग्य भाव में नाइन्थ हाउस में शुक्र का गोचर वर्ष प्रवेश होगा और इससे लग्जरी गुड्स की जम करके शॉपिंग होगी। हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी, एनर्जी और फिटनेस कमाल करेगी और आपके कामकाज में आशा से ज़्यादा, अनुमान से ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा। कोई फिक्स एसेट्स का या व्हीकल पर इन्वेस्टमेंट हो सकता है, खरीद सकते हैं। गवर्नमेंट की हेल्प या गवर्नमेंट अधिकारियों की हेल्प आपको मिलेगी। घर में मांगलिक और धार्मिक जो आयोजन हो सकता है, काम हो सकते हैं। आपके लाइफ पार्टनर के द्वारा भाग्य में सपोर्ट मिलेगा। फ्रेंड से, बड़े भाइयों से सहायता, लाभ और या फिर सपोर्ट मिल सकता है, स्नेह मिलेगा।
और इस समय काल में आपको लंबी लंबी यात्राएं करनी पड़ सकती है। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में शुक्र का गोचरवश प्रवेश होगा और ये गोचर शुभ माना जाएगा। इससे फाइनेंशियल गेन और आपकी सुखों में या फैसिलिटीज में वृद्धि होगी। आपको बिजनेस में अचानक से कोई बहुत बड़ी डील मिल सकती है। कोई सीक्रेट ढंग से आप किसी को बिना बताए हुए कोई बहुत बड़ा काम कर सकते हैं या कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। किसी फ्रेंड के प्रति आपकी चाहत बढ़ सकती है, लेकिन अब जो कष्ट है वो आपके दूर होने लगेंगे। सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी या सुख सुविधाएं बढ़ेगी और अपने परिवार वालों से पैसा और सुख दोनों ही प्राप्त होंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है। अपने हेल्थ पर उनको ध्यान देने की आवश्यकता होगी, लेकिन आपके कामकाज में बहुत ज़्यादा व्यस्तता आपके स्वास्थ्य को प्रॉब्लम कर सकती है, इसलिए स्वास्थ्य को नज़रअंदाज नहीं करना है। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से सेवंथ हाउस में शुक्र का गोचरवश प्रवेश होगा और यह गोचर शुभ नहीं माना जाता है। इससे अपमानित होने का भय लगा रहता है। बहुत मुश्किल से कामकाज चलता है और जो लोग रोजगार तलाशते रहते हैं उनका आजीविका का निर्वाह बहुत मुश्किल से होता है। जीवन साथी से घर परिवार में विवाद या जीवन साथी के अस्वस्थ रहने की संभावनाएं बढ़ जाती है और अन्य विपरीत लिंगी अपोजिट जेंडर लोगों से संपर्क बढ़ जाता है या उनसे स्नेह और प्रेम के कारण अपमान सहन करना पड़ता है। गुप्त रोगों से कष्ट हो सकता है, यात्राएं करनी पड़ती है और वो यात्राएं व्यर्थ में चली जाती है, निष्फल चली जाती है। तो आपको भी शुक्र के उपाय करने की आवश्यकता ज़्यादा है। आइए अब बात करते हैं शुक्र ग्रह की शांति के कुछ उपायों के बारे में। हर व्यक्ति के मन में सांसारिक सुखों की इच्छा बहुत प्रबल रूप से होती है और वह अच्छा घर, बड़ा वाहन, बहुत अच्छे कपड़े, बहुत अच्छा जीवन साथी और अन्य भौतिक सुख साधनों की कामना करता है। और क्योंकि शुक्र को इन सभी सुख सुविधाओं का कारक कहा गया है, इसलिए शुक्र की कृपा से इनकी प्राप्ति होती है। यदि जन्म कुंडली में या गोचर कुंडली में शुक्र पीड़ित या कमजोर है तो जीवन में भौतिक सुखों में कमी आ जाती है। ऐसी स्थिति में शुक्र ग्रह की शांति के उपायों को अपना करके राहत प्राप्त कर सकते हैं। और उन उपायों में सबसे पहले दुर्गा सप्तशती का पाठ करें या उसमें देवी कवच सबसे पहले आता है उसका पाठ कर सकते हैं। लक्ष्मी की पूजा, श्री सूक्त का पाठ भी बहुत शुभ माना जाता है। नित्य शंख में जल भर करके लक्ष्मी जी पर अभिषेक करें। हर शुक्रवार को सफेद पुष्पों से या कमल के पुष्पों से लक्ष्मी जी की पूजा करें। इस दिन रात के खाने में खीर बना करके लक्ष्मी जी को भोग लगा करके वो खीर सभी परिवारजन भी प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। और या फिर एक प्रकार से नियम बना लें कि हर शुक्रवार को डिनर में रात के खाने में खीर जरूर बने। इन मंत्रों में से कोई भी एक मंत्र का जाप आप कर सकते हैं जो आपको सही लगे या जिसका उच्चारण आप अच्छे ढंग से कर सकते हैं। शुक्र का बीज मंत्र है एकाक्षरी बीज मंत्र एक अक्षर वाला ओम शुम शुक्राय नमः, या शुक्र का बीज मंत्र है ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः। जो लोग व्यापारी हैं वो लोग कुबेर का मंत्र जाप भी कर सकते हैं। ओम यक्षाय कुबेराय वैश्रवणाय धन धान्याधिपतये धन धान्य समृद्धि में ही देही दापाय स्वाहा। अष्टलक्ष्मी कवच और देवी के लिए दस महाविद्या कवच का धारण करना चाहिए और आप चाहें तो एक साथ में अष्टलक्ष्मी कवच और दस महाविद्या कवच दोनों का संयुक्त कवच बना करके भी धारण कर सकते हैं। हर शुक्रवार की सायंकाल में सफ़ेद मीठी वस्तुओं का दान करें और या फिर हर शुक्रवार को सूर्योदय से एक घंटे के भीतर भीतर, जिसे होरा काल कहा जाता है, शुक्र की होरा में इन वस्तुओं का दान करें। मीठे चावल या चीनी, बतासे, मिश्री, आइसक्रीम, ये सब कर सकते हैं। तो ये था शुक्र का कन्या राशि में गोचर फल। ये गोचर फल या जो ये rashifal है, ये आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा पर जो आधारित है, अर्थात जिसे राशि कहा जाता है। एक ही राशि के करोड़ों लोग हो सकते हैं, तो हर किसी पर ये rashifal एक जैसा घटित हो जाए ये जरूरी नहीं है। तो ऐसी स्थिति में आपकी जन्म कुंडली में शुक्र की स्थिति क्या है, शुक्र किन ग्रहों के साथ में, किन ग्रहों की दृष्टि में है, कौन से योग में है, कौन सी दशा चल रही है, ये सब कुछ असर करेगा। तो ऐसी स्थिति में अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवा करके इस rashifal को आप अपने लिए सटीकता से जान सकते हैं। और या फिर जिन लोगों को समस्याएं गंभीर है, कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना है या बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न है, सपनों को आप कैसे पूरा करें जो जीवन में आपने देखे हैं, जो जिज्ञासाएं हैं, जो भविष्य में झांकना चाहते हैं, उनके लिए जन्म कुंडली एक माध्यम है जिससे आप आने वाले समय को जान सकते हैं और उन समय को जान करके सही ढंग से डिसीजन ले सकते हैं कि आपको क्या करना है। और ऐसी स्थिति में स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क करके अपॉइंटमेंट फिक्स करना है। फिर आप और मैं ही होंगे, बीच में तीसरा कोई भी नहीं होगा। आपकी समस्याएं, आपकी जिज्ञासा, आपके प्रश्न या जो आप जानना चाहते हैं उन सभी के बारे में विचार करेंगे और ढूंढ करके निकालेंगे विशेष उपाय, और मैं आपको बताऊंगा आपके सभी जो समस्या उनका कारण और साथ में निवारण भी। यह एपिसोड आपको कैसा लगा ये आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस एपिसोड को यहीं समाप्त करते हैं। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, माँ लक्ष्मी और देवी माँ आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।